दोस्तों अगर हमें HTML फाइल create करनी है तो simply हमें उसका extension.html रखना होता है ठीक है तो आईए इसे create करके देखते हैं तो इसके लिए मैं यहाँ पर open कर लेता हूँ notepad को और इसके बाद यह जो फाइल है इसे हम save करते हैं save करके desktop पर रखते हैं और यहाँ पर आपको simply इसका name देना है तो यहाँ पर मैं name देता हूँ test उसके बाद यही जो important point है यहाँ पर आपको लिखना है dot html इसके बाद एक html file create हो जाएगी यह आप देख सकते हैं यह आपको show होगा browser type आपका जो default browser होगा वो इसी type से show होगा इस पर आप double click करेंगे तो यह आपको इस type से show होने लगएगा browser पर ठीक है दोस्तों तो इस यह तो हुआ html file को कैसे create करते हैं आने वाली वीडियो में हम इसे और अच्छे से जानेंगे thank you